प्रत्याशी के नाम की खोशना नहीं की है बानु प्रत्याशी चैन में कॉंग्रेस उलज कर रहे गई है और अभी तक कोई भी नाम फाइनल नहीं कर पाई है कॉंग्रेस बड़ी खबर आपको बता दे बिरेश ठाकूर और सावित्री मंडावी के नाम पर उलजण लगातार बनी हुई है बीजेपी ने 24 घंटे पहले ही प्रत्याशी के नाम की कोशना कर दी है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भानू प्रतापूर उक्चुनाओं से जड़ी हुई है बड़ी कबर है बीजेपी ने कल ही अपने प्रत्याशी का अईलान कीया था ब्रमनन निताम को भानुपरतापूर उप्चुनामे प्रत्याशी के तौर पर बीजेपी ने उतार दिया है लेकिन कॉंग्रेस में अभी तक उहा पोह के इस्तिती बनी हुई है दिवंगत विधायक सावित्री मंडावी जो कि दिवंगत विधायक आपको बता दे मनुझ मंडावी की पतनी है उनके नाम को लेकर और बिरेश ठाकूर के नाम को लेकर अभी तक कॉंग्रेस उलजी है और नाम तैय नहीं कर पा रही है आपको बता दे कि दिवंगत विधायक मनुज मंडावी के निधन के बाद ये सीट खाली हुई है और इस पर उप्चुनाव होने है बीजेपी ने फिलाल अपना कैंडिडेट उतार दिया है लेकिन कॉंग्रिस अभी तल नामों का पैनल फानल नहीं कर पाई है और हमारे विशेश संबाताता गौरव शर्मा हमारे साथ इस ख़बर पर चुट चुके हैं गौरव निश्चित तोर पर कल बीजेपी ने प्रत्याशी के नाम की घोशना कर दी लेकिन कॉंग्रेस के सामने अभी तक उल्जान की स्थिती दिखाई दे रही है क्या ये माना जाए कि आज या फिर कल में प्रत्याशी के नाम का ऐलान कॉंग्रेस कर सकती है कांग्रेस प्रत्याशी जो है वो अपना नावांकन दाखिल करेंगे तो उसके लिए कल सुबह 11 बजे का समय तैक किया गया है तो प्रत्याशी के नाम की जो गोशना है वो आज कर दी जाएगी ऐसा माना जा रहा है और अब बिरेस ठाकूर को लेकर भी पेच फसा हुआ है तो किस तरह से ये पूरी इस्थिते इंदर्मित होई अनिशे दुर्प सब 13 दावेदार जो है वो सामने आया थे और इसके बाद में कहीं न कहीं इस्थानी जो नेता थे उनका ही दबाव था कि पाल्टी कारे करताओं को ही मात दिया जाये और पाल्टी के जो समर्पित कारे करता है उन greater consumption दिया जाये चुनौन लड़ाय जाये कि साविस्त्री मंढवी की पत्ति नाम पर मुहर लग गई है इसके अधिकारी कब तक होता है। पर सभी के निकाहें ठीक हुई है। बहुत शुक्रिया, बौरॉव इस पर आगे भी आपसे अपडेट लेंगे।